ऑनलाइन टीचिंग के अंतर्गत आज हिंदी विषय में शिक्षण कार्य हेतु मैं आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। आज का हमारा टॉपिक है अपठित गद्यांश। स्टूडेंट, आपको पता ही है कि 80 मार्क्स का हमारा रिटन एग्जाम होता है और रिटन एग्जाम में जो हमारा क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, उसमें क्वेश्चन नंबर वन आपका अपठित गद्यांश ही होता है और ये बोर्ड क्लासेस में टेन मार्क्स का आता है और जूनियर क्लासेस में भी इसी के अकॉर्डिंग इसके मार्क्स होते हैं और आपके क्वेश्चन पेपर का ये पहला क्वेश्चन होता है। तो स्टूडेंट, अपठित का मतलब होता है अ प्लस पठित। अ मतलब बिना, पठित मतलब पढ़ा हुआ, मतलब ऐसा अंश जो आपने अपने पाठ्यक्रम में नहीं पढ़ा है। हाँ, उसके पहले कहीं हेल्प बुक से या स्टोरी बुक से आपने हो सकता है पढ़ा हो, लेकिन जो आपके कोर्स में जो आपका सिलेबस है उसमें वो पैराग्राफ नहीं पढ़ाया गया होता है और ऐसा पैराग्राफ जब आपके एग्जाम में आता है तो उसको अपठित खंड कहा जाता है। कई बार स्टूडेंट इस पे बहुत लापरवाही कर जाते हैं और उनको लगता है कि अपठित बहुत इजी होता है और इसको तो हम कैसे भी कर सकते हैं। लेकिन स्टूडेंट, आप ये देखते हो कि हिंदी जैसे सब्जेक्ट में भी अब फुल मार्क्स लाना बहुत ही आसान हो गया है और संभव है। पहले मैथ्स जैसे सब्जेक्ट में ही मिला करता था मार्क्स, अभी हिंदी जैसे सब्जेक्ट में भी hundred out of hundred marks मिलने लगे हैं। तो इसके लिए हमें इन छोटी-छोटी चीज़ों पर ध्यान रखने की जरूरत है और अगर हम इन छोटी चीज़ों पर ध्यान रखेंगे तो हमें पूरे मार्क्स मिल सकते हैं। तो अपठित खंड, जिसको हम बहुत ही लापरवाही से लेते हैं, इसमें ध्यान देने वाली योग्य ये बात है कि हमें इसके जो अपठित अंश हमारे पेपर में आते हैं, हम इसके प्रति लापरवाही ना करें, इसका अभ्यास करें और जो भी पैराग्राफ दिया हुआ है उसको हम ध्यान से पढ़ें और ध्यान से पढ़ने के साथ-साथ हम उसको सही ढंग से उसका उत्तर भी लिखने का प्रयास करें। इसमें कुछ प्रश्न आपके लघुत्तरीय आते हैं और कुछ प्रश्न आपके बहुविकल्पी आते हैं। दो तरह के प्रश्न आते हैं, हमने आपको बताया टेन मार्क्स का आता है, टेन मार्क्स में आपका अति लघुत्तरीय प्रश्न भी आते हैं और साथ-साथ बहुविकल्पी। बहुविकल्पी क्या होते हैं, जिसमें आपका मल्टी ऑप्शनल होते हैं, कई आपके उत्तर दिए होते हैं, उसमें से आपको बेस्ट एनीवन चुनना पड़ता है, जो सबसे सही और सटीक उत्तर होता है वो आप चुनते हैं। ये छोटे-छोटे जो आंसर होते हैं एक एक नंबर के, दो दो नंबर के, ये आपके मार्क्स का स्कोर को बढ़ाता है और टोटल जो आपका एग्रीगेट होता है, जो मार्क्स निकलते हैं, उसमें आपका इंक्रीज करता है और आपके परसेंटेज अच्छे आते हैं। तो स्टूडेंट, आज हम अपठित अंश को हल करने का कुछ सरल और सही तरीका आपको बताएँगे और उम्मीद है आप इसको ध्यान से सुनेंगे और जब ध्यान से सुनेंगे तो साथ में आपको एक एक्सरसाइज भी हम आपको देंगे, आप साथ साथ करिएगा उसको भी, तो देखिएगा कितना इजी होता है। तो सबसे पहले ध्यान से सुनिए, इसको हल करने के हम क्या-क्या तरीके अपना सकते हैं। कई बार पेपर जब आपको मिलता है तो आप क्या करते हो, जल्दी से आप पढ़ना शुरू करते हो और क्वेश्चन के अकॉर्डिंग उसको फटाफट हड़बड़ी में इतने होते हो कि आप ध्यान नहीं देते हो क्वेश्चन पूछा क्या जा रहा है और आपको लिखना क्या है। तो पहला आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिए, फिर आप पैराग्राफ को बहुत ही शांति से, इत्मीनान से, ध्यान से पढ़िए। फिर उसके बाद प्रश्न पढ़िए और फिर पैराग्राफ को ध्यान से पढ़िए। एग्जाम टाइम में टाइम बहुत कम होता है और ये काम हमें बहुत ही गंभीरता से करना है, बिल्कुल लापरवाही नहीं रखनी है और खुद पर विश्वास रखना है। कई बार होता क्या है, आपकी क्वेश्चन से मिलते जुलती लाइनें पैराग्राफ में हो सकता है एक या दो बार आई हो, अगर आपने इसको हड़बड़ी में किया, लापरवाही में किया, तो हो सकता है कि आपने दूसरे वाली लाइन का आंसर उसका लिख दिया, तो जो उससे रिलेवेंट नहीं है और परिणाम क्या होगा, वो गलत हो जाएगा। तो इसीलिए हम आपको बोल रहे हैं कि आप इसमें हड़बड़ी नहीं करिए, लापरवाही नहीं करिए, ध्यान से गंभीरता के साथ प्रश्न को पढ़िए और फिर पैराग्राफ को पढ़िए। अपनी भाषा में इसको आप लिख सकते हैं। जैसे आपने क्वेश्चन पूछा गया, पूरी जरूरी नहीं, छोटे क्लासेस में तो खैर ठीक है, जूनियर क्लासेस में कि आपने उसको लाइन को पूरा का पूरा उतार दिया, लेकिन जहां पर हम नाइन टू ट्वेल्थ की बात करते हैं तो जरूरी नहीं है कि आप पूरी ही पूरी उस पैराग्राफ की भाषा को उतारें, कुछ भाषा आप अपनी भी प्रयोग कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो वर्ड लिमिट दिया होता है, जैसे एक नंबर का क्वेश्चन है, दो नंबर का क्वेश्चन है, तो वो वर्ड लिमिट होती है, तो शब्द सीमा का जरूर ध्यान रखें। मान लीजिए आपसे शीर्षक पूछा जा रहा है, अब शीर्षक एक नंबर का आएगा, अब शीर्षक आप बहुत लंबा अगर लिखने की कोशिश करेंगे तो वो सही नहीं होगा और वहां पे आपके मार्क्स कट जाएंगे। तो आपको शीर्षक कोशिश करनी चाहिए छोटा लिखना चाहिए। हाँ, एक बात इसका ध्यान जरूर रखिए, कई बार ऐसा भी पैराग्राफ मिल जाता है जो मुहावरे या लोकोक्तियों पर बेस्ड करता है, तो वहां पर जो आप उसका शीर्षक लिखेंगे वो लंबा भी हो सकता है, क्योंकि मुहावरे और लोकोक्तियों पे अगर उससे रिलेवेंट है, उससे जुड़ा हुआ है, उससे संबंधित है, तो आपको फिर मुहावरे और लोकोक्तियां लिखना ही पड़ेगा। वहां पर ये नियम लागू नहीं होता, लेकिन अन्य पैराग्राफ में आपको इसका शीर्षक छोटा ही रखना चाहिए। प्रश्नों के उत्तर आपको बहुत सावधानी से देने हैं, कभी भी हड़बड़ी नहीं करनी है और जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करें।
तो अभी हम आपके सामने एक पैराग्राफ रख रहे हैं, तो आप अपना वीडियो पॉज करिए और फिर इसको बहुत ही ध्यान से आप इसके पैराग्राफ को अच्छे से रीड करिए। उसके बाद हम फिर से आपको इसके क्वेश्चन आंसर कराएंगे और फिर आप वहां पर क्वेश्चन के साथ साथ आंसर कीजिएगा और लास्ट में हम आपको एक पैसेज देंगे जिसको आप घर में भी अभ्यास करिएगा। तो अभी आप वीडियो पॉज करेंगे और दिया हुआ जो टेक्स्ट मैटर आपकी स्क्रीन पे आ रहा है उसको अच्छे से रीड कीजिए और दिए हुए क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़िए। हाँ स्टूडेंट, उम्मीद करती हूँ कि आपने स्क्रीन पे आ रहे हुए पैराग्राफ को बहुत ही ध्यान से पढ़ा होगा और अब हम इसके साथ क्वेश्चन के साथ साथ इसके आंसर भी बता रहे हैं और आपने जो आंसर लिखे हैं उसको मिलाइए। पहला था उपयुक्त शीर्षक दीजिए। ठीक है, जाहिर है हमने अभी आपको बताया था कि शीर्षक वाले क्वेश्चन हमेशा एक नंबर के आते हैं जो अति लघुत्तरीय में होगा और जब अति लघुत्तरीय होगा तो हम उसको थर्टी वर्ड लिमिट से ज्यादा नहीं लिखेंगे। और यहाँ पर हमने आपको बताया कि अगर पैराग्राफ मुहावरे और लोकोक्तियों पर आधारित है तब तो आप लिख सकते हैं लंबा, नहीं तो आपको शॉर्ट आंसर एक शब्द या दो शब्द या तीन शब्द से ज्यादा में आंसर नहीं देना है। तो इसका आंसर आपने क्या लिखा? प्रकृति लिखा, सही है। कवि और वैज्ञानिक अगर लिखा है तो आंसर आपका सही है। दूसरा क्वेश्चन है, प्रकृति के प्रति कवि एवं वैज्ञानिक के दृष्टिकोण किस प्रकार भिन्न भिन्न है? अब इसमें आपको लाइनें देखनी थी, ध्यान से देखा होगा, आंसर भी किया होगा। जिन लोगों ने लिखा है कि कवि और वैज्ञानिक दोनों ही प्रकृति की उपासना करते हैं, दोनों ही प्रकृति के निकट हैं, दोनों का ही ढंग एक सा होता है, लेकिन उनके सोचने और समझने का जो ढंग है, जो तरीका है, वो अलग है। जहां पर वैज्ञानिक प्रकृति के बाह्य रूप का अवलोकन करता है और वहीं पर कवि क्या है, बाह्य रूप पर मुग्ध होकर के उसके भावों का, उसके भावों के साथ तादात्म्य यानी एकाकार स्थापित करता है। जिन लोगों ने आंसर लिखे वो सही आंसर है। थर्ड आंसर देखिए, क्वेश्चन देखिए, वैज्ञानिक चंद्रमा का सूक्ष्म निरीक्षण करते हुए क्या-क्या जानने का प्रयास करता है? जिन लोगों ने आंसर लिखा है कि वैज्ञानिक निम्नलिखित तथ्यों को जानने का प्रयास करता है कि चंद्रमा का तापमान क्या है, वो कितने साल शीतल रहेगा, उसका ज्वार भाटे का क्या प्रभाव पड़ेगा, वो किस गति से सौर मंडल में परिक्रमा करता है, उसका निर्माण किन किन तत्वों से हुआ है। ऐसे अगर आंसर आपने लिखे हैं तो ये आपका सही आंसर है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कवि प्रकृति के साथ कैसा संबंध स्थापित करता है, चंद्रमा के उदाहरण के माध्यम से स्पष्ट कीजिए। तो ये टू टू मार्क्स वाले क्वेश्चन है, इसलिए आपको थोड़े लंबे लिखने हैं। तो यहाँ पर कवि प्रकृति के साथ भावपूर्ण संबंध स्थापित करता है। वह प्रकृति के बाह्य रूप रंग पर मुग्ध हो जाता है। वह प्रकृति के बाह्य रूप रंग पर मुग्ध हो जाता है। वह वैज्ञानिक जैसा सूक्ष्म निरीक्षण नहीं करता। वो जब चंद्रमा को देखता है तो उसकी सुंदरता पर मुग्ध होता है और दूसरी चीजों की तुलना, वो सुंदर चीजों की तुलना उस चंद्रमा के साथ करते हुए अपनी कृतियों का वर्ण विषय बनाता है। अगर ऐसा कुछ आपने लिखा है तो ये आंसर आपका सही है। इसके बाद कुछ क्वेश्चन बहुविकल्पी। बहुविकल्पी में हम क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए एक क्वेश्चन हमने दिया है प्रस्फुटित, ठीक है। पहला अगर है क्वेश्चन आपका कि दिए हुए शब्द से उपसर्ग और प्रत्यय पृथक कर मूल शब्द बताएं, और चार इसके आपको ऑप्शन है, बहुविकल्पी है। पहला उदाहरण प्र स्फुटन प्लस इत, प्र प्लस स्फुटन प्लस इत। दूसरा ऑप्शन प्रस प्लस फुट प्लस ता। तीसरा ऑप्शन प्र प्लस स्फुट प्लस ता, और चौथा है प्रस प्लस फुट प्लस ता। अब इन चारों में आपको सही वाला ऑप्शन चूज करना है। अगला बहुविकल्पी है तत्सम युक्त शब्द चुने, ठीक है। कौन से तत्सम वाले शब्द हैं? पहला शब्द प्रफुल्लित, दूसरा पुष्प, तीसरा तादात्म्य और चौथा उपर्युक्त सभी। तो कौन सा आपने चूज किया है? उपर्युक्त सभी पे अगर लगाया है तो राइट ऑप्शन है। और इसके साथ ही हम आपको एक और अलग एक्सरसाइज देते हैं, आप उसको घर में अभ्यास कीजिएगा और उसके बाद उसके आंसर हमें लिख के भेजिएगा, जिससे पता चले कि आपने कितने सही आंसर किए। तो फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में एक नए सब्जेक्ट के साथ। Thank you.